How to fix OnePlus Nord CE keyboard lag problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में कीबोर्ड लैग प्रॉब्लम सॉल्व कैसे कर सकते हैं। अगर दोस्तों कीबोर्ड के रिलेटेड कोई भी लैगिंग हो रहा है, कीबोर्ड अच्छे से काम नहीं कर रहा है, प्रॉब्लम कर रहा है, तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखेगा। मैं आपको शो करके बताऊंगा कैसे आपको ये प्रॉब्लम सॉल्व करना है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे कीबोर्ड लैग तब होते हैं जब आपके कीबोर्ड में कुछ मिसबिहेवियर ओकर होते हैं। तो उसके लिए दोस्तों आपको वीडियो अंत तक देखना पड़ेगा, जो भी सॉल्यूशन होगा उसको फॉलो कीजिएगा, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब करें और bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको करना क्या है, अगर आपका कीबोर्ड लैगिंग करते हैं तो आपको अपने मोबाइल में कौन सा कीबोर्ड है वो चेक करना पड़ेगा। तो उसके लिए दोस्तों आपको सिंपली अपना जो सेटिंग है उसको ओपन करना है, इसके बाद स्क्रॉल डाउन कर लेना है और यहाँ पे दोस्तों आपको सिस्टम पर क्लिक करना है एंड कीबोर्ड ऑप्शन सेलेक्ट करना है, ठीक है। लैंग्वेज एंड इनपुट पर जाके आपका कीबोर्ड चेक कीजिए। तो मेरा जो कीबोर्ड है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं वर्चुअल कीबोर्ड, यानी कि मैंने जी बोर्ड सेलेक्ट कर रखा है। तो मुझे सॉल्व करना होगा मेरा जी बोर्ड का प्रॉब्लम, ठीक है। तो सबसे पहले तो मुझे मेरा जो एप्लीकेशन है उसको अपडेट करना होगा। तो जी बोर्ड जो है दोस्तों आसानी से गूगल प्ले स्टोर में मिल जाते हैं। तो आपके पास में भी दोस्तों अगर बाय डिफ़ॉल्ट सेट है ऑलरेडी तो आपको जी बोर्ड ही मिलेगा, अगर आपने कोई दूसरा सेट नहीं किया है, ठीक है। तो सबसे पहले अपडेट करना है। अपडेट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे <clears throat> सेटिंग आपको ओपन करना है और उसके बाद दोस्तों आप स्क्रॉल डाउन करते हुए, ठीक है, आपको ऐप्स एंड नोटिफिकेशन पे जाना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक करना है see all apps. See all apps पर जाने के बाद आपको अपना कीबोर्ड सेलेक्ट करना होगा, सर्च करना होगा यहाँ पे जी बोर्ड को या फिर आपके पास जो भी कीबोर्ड है। उसके बाद दोस्तों स्टोरेज एंड कैश को ओपन करें, क्लियर स्टोरेज में क्लिक करके आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपको बैक करना है, इसका परमिशन वगैरह चेक कर लेना है, परमिशन आपको कौन-कौन सा चाहिए वो अलाउ कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे बैक करना है। बैक करने के बाद दोस्तों मोबाइल को रिस्टार्ट कर लेना, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपनी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। और दोस्तों आप चाहे तो अपना कीबोर्ड भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको ये कीबोर्ड जम नहीं रहा है तो कीबोर्ड आपको चेंज करना होगा। कीबोर्ड चेंज करने से भी ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों अगर मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है तो मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट करना होगा ताकि आपके मोबाइल पे एप्लीकेशंस अच्छे से चल सकें। तो इस तरीके से दोस्तों कीबोर्ड लैग प्रॉब्लम आप सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.